जय हिंद बच्चों, आज हम क्लास इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, जीव जगत। जीव जगत। जीव जगत के अंतर्गत जीवों के बारे में अध्ययन किया जाता है। जीव कई प्रकार के होते हैं। जीव जगत जो है वो दो चीज़ों से, दो घटकों से मिलकर बना हुआ है। पहला है जैविक घटक, दूसरे हैं अजैविक घटक। ये जैविक और अजैविक घटक एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, जैसे सूर्य, हवा, पानी, झरने, महासागर इत्यादि अजैविक घटक होते हैं। जैविक घटक में वह जीव आते हैं जिनमें कि जीवन पाया जाता है, जैसे पशु पक्षी, पेड़ पौधे, मानव। अब हमारे सामने प्रश्न उठता है कि जीव क्या हैं। जीवों के जीवन या जीवों का जीवित होने का प्रमाण के लिए कई तरह की धारणाएं, अवधारणाएं प्रस्तुत की गई हैं। पहला है, अगर हम इनको स्टेप वाइज या चरणबद्ध कर लेते हैं तो उनका अध्ययन हम ज़्यादा अच्छे से कर सकते हैं। पहले जीव वृद्धि करते हैं, दूसरा जीव जनन करते हैं, तीसरा जीवों में अनुकूलन क्षमता पाई जाती है, चौथा जीव स्वयं के समान प्रतिलिपि उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं, जीवों में उपापचय करने की क्रिया होती है। सबसे पहले आते हैं जीव वृद्धि करते हैं। जब कोई भी जीव अपने संख्या को जगत के अंदर बढ़ाते हैं तो वह एक क्रिया के अंतर्गत बढ़ाते हैं। उनकी कोशिकाओं में लगातार विभाजन होता रहता है, जिन्हें हम कोशिका विभाजन कहते हैं। कोशिका विभाजन होने के साथ-साथ इनके शरीर का आकार भी बढ़ता है और इनमें हमें वृद्धि होती हुई प्रतीत होती है। सभी जीव वृद्धि करते हैं क्योंकि उनकी कोशिकाएं सतत विभाजित होती रहती हैं। ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, जिन्हें हम सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ही देख सकते हैं। इसी कोशिका विभाजन के कारण कोशिकाओं में वृद्धि होती है और जीवों के भार में भी वृद्धि होती है। जनन दूसरा इसका है कैरेक्टर या लक्षण जनन। बहुकोशिकीय जीवों में जनन का अर्थ होता है अपने ही समान संतति को उत्पन्न करना। कई जीवों में लैंगिक प्रजनन और कई जीवों में अलैंगिक प्रजनन देखने को मिलता है। कवक बीजाणुओं द्वारा गुणन करते हैं और निम्न कोटि के जीव जैसे ईस्ट और हाइड्रा मुकुलन के द्वारा जनन को प्रदर्शित करते हैं।
जीवों का दूसरा लक्षण या अगला लक्षण है उपापचयन। सभी जीवों का शरीर रसायन से बना होता है। ये रसायन छोटे या बड़े हो सकते हैं, जो लगातार जैव अणुओं में बदलते रहते हैं या नए जैविक अणुओं का निर्माण करते रहते हैं। ये निर्माण करने के लिए कई प्रकार के परिवर्तन रसायन में देखने को मिलते हैं। इन रासायनिक परिवर्तन को ही हम उपापचयी क्रिया कहते हैं, जो जीवों का एक अभिलाक्षणिक गुण कहलाता है। अनुकूलन, तीसरा या अगला चरण इसका है अनुकूलन। सभी जीव पर्यावरण के अनुरूप अपने शरीर में परिवर्तन करने की पूर्ण क्षमता को रखते हैं, जिसके कारण कि वह उस वातावरण में आसानी से सरवाइव या आसानी से ढाल सकते हैं। अगला आपका आता है अनुकूलन के बाद जीवों में विविधता, जिनको हम कहते हैं जैविक विविधता। जैविक विविधता हमने अपने आसपास कई तरह के जीवों को देखा होगा, पौधे, कीट, पशु, पक्षी, अन्य प्राणी। कुछ ऐसे भी जीव हैं जिन्हें हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते। ऐसे जीव सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। इस तरह से विभिन्न जीवों का पाया जाना ही जैव विविधता कहलाता है। प्रत्येक जीव का एक मानक नाम होता है जिसे उसे पूरे विश्व में जाना जाता है। इस नाम की पद्धति को नाम पद्धति क्रिया कहते हैं। इस नाम पद्धति के माध्यम से ही जीवों को पहचाना जाता है या उनका वर्णन किया जाता है। अध्ययन को सरल करने के लिए वैज्ञानिकों ने प्रत्येक ज्ञात जीव को एक वैज्ञानिक नाम देने की प्रक्रिया बनाई है। इसे विश्व के सभी वैज्ञानिकों ने स्वीकृत किया है। पौधों का वैज्ञानिक नाम I C B N International Code of Botanical Nomenclature ने दिया है और प्राणियों को वैज्ञानिक नाम I C Z N International Code of Zoological Nomenclature ने दिया है। वैज्ञानिक नाम देने के कुछ सर्वमान्य नियम होते हैं। किसी भी वैज्ञानिक नाम में दो घटक पाए जाते हैं। पहला घटक वंशा वंश के नाम का होता है और दूसरा घटक जाति संकेत को प्रदर्शित करता है। इसे हम द्विनाम पद्धति के नाम से जानते हैं। उदाहरण के लिए आम। आम एक फल है, इसका वैज्ञानिक नाम मैंजीफेरा इंडिका होता है। इसमें मैंजीफेरा वंश का नाम और इंडिका जाति का नाम होता है।
अगला नियम, इसमें प्रयोग होने वाले शब्दों को हम तिरछा लिखते हैं। इसमें प्रयोग होने वाले ज़्यादातर शब्द लैटिन भाषा के होते हैं, अतः इन्हें हम तिरछा लिखकर ही प्रदर्शित करते हैं। सभी जीवों का अध्ययन कर पाना असंभव होता है। इसके लिए एक युक्ति बनाई गई, एक तरीका निकाला गया जिसका नाम है वर्गीकरण। वर्गीकरण से जीवों को अध्ययन, जीवों का अध्ययन आसानी से किया जा सकता है। पहला, दृश्य गुणों के आधार पर वर्गीकरण किया जाता है और गुणों के आधार पर जीवों को टैक्सा में वर्गीकृत किया जा सकता है। गुण, प्रकार, कोशिका की रचना, विकासी प्रक्रम के आधार पर जीवों को वर्गीकृत करना आधुनिक वर्गीकरण कहलाता है। काफ़ी समय से मानव विभिन्न प्रकार के जीवों के विषय में जानने के लिए अपनी रुचि रखता रहा है और उसकी विविधता को जानने का प्रयास करता रहा है। तो इसे हम वर्गीकरण पद्धति या अंग्रेजी में सिस्टमैटिक वर्ड कहते हैं। सिस्टमैटिक एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है नियमित व्यवस्था। लीनियस नामक वैज्ञानिक ने अपनी अपनी पब्लिकेशन में इस सिस्टमा नेचुरा नाम के शब्द का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ है कि एक व्यवस्था के अनुरूप नामकरण। अब आता है वर्गीकी संवर्ग। यह एक एकल सोपान प्रक्रम नहीं है, इसमें संवर्ग में समस्त वर्गीकी व्यवस्था होती है, अर्थात हम इसे वर्गीकी संवर्ग कहते हैं। वर्गीकी संवर्ग या संवर्ग वर्गीकरण की इकाई को हम टैक्सॉन या हिंदी में वर्गक कहते हैं। उदाहरण के लिए कीट एक वर्ग है जिसमें तीन जोड़ी संधिपाद पाए जाते हैं। ये कीट कई प्रकार के कीट हैं। अब उन कीट की जाति को हम अलग-अलग जानते हैं या पहचानते हैं, लेकिन कीट को हमने एक वर्ग में रख दिया, उसको पहचानने का तरीका यह है कि उनके अंदर तीन जोड़ी संधिपाद पाए जाते हैं। वर्गीय अध्ययन में कई चीज़ों को सम्मिलित किया गया है। पहला है जगत, जिसको बोलते हैं किंगडम। दूसरा है संघ, जिसको बोला जाता है फाइलम। तीसरा है वर्ग, जिसको बोला जाता है गण, क्लास। और चौथा गण, ऑर्डर बोलते हैं इंग्लिश में। पांचवा कुल यानी फैमिली, और छठा वंश, और सातवां जाति, इंग्लिश में इसको जीनस और स्पीशीज के नाम से जाना जाता है।
जाति। जाति वर्गीकी की सबसे छोटी एवं आधारभूत इकाई होती है। एक प्रजाति में समस्त जीवों का स्वतंत्र रूप से अंतः प्रजनन करते हैं। उदाहरण के लिए पैंथेरा लियो सिंह की प्रजाति का प्रतिनिधित्व करता है। इसी प्रकार पैंथेरो टाइग्रिस ये बाघों की जाति को का प्रजाति का है, परंतु दोनों ही प्राणियों में एक ही वंश या जिसको जीनस बोलते हैं पैंथेरा के अंतर्गत उनको रखा गया है। दूसरा आता है आपका वंश। यह वर्गीकी की द्वितीय संवर्ग है। समान जीवों के समूह आपस में मिलकर वंश बनाते हैं। एक ही वंश की सभी प्रजातियां कुछ लक्षणों से में एक दूसरे से समान अवश्य होती हैं। ये लक्षण अन्य जातियों में नहीं पाए जाते। उदाहरण के लिए पैंथेरा। पैंथेरा एक वंश है जिसके अंतर्गत प्रमुख तीन प्रजातियां सिंह, चीता और बाघ को सम्मिलित किया गया है। इन तीनों प्राणियों का वैज्ञानिक नाम निम्नानुसार है। सिंह का है पैंथेरा लियो, चीता का है पैंथेरा पार्डस और बाघ का है पैंथेरा टाइग्रिस। वंश पैंथेरा के सभी जीव एक दूसरे से लगभग मिलते जुलते हैं, परंतु वंश फेलिस के अंतर्गत आने वाले सभी जीव जिनमें कि बिल्लियां होती हैं वो इनसे भिन्न होते हैं। अब तीसरा आता है कुल। यह एक ऐसा संवर्ग है जिसके अंतर्गत एक समान लक्षण वाले एक या उससे अधिक वंशों को सम्मिलित किया गया है। उदाहरण के लिए सिंह, चीता, बाघ, ये विभिन्न प्रकार की बिल्लियों के कुल फेलिडी के अंतर्गत इनको रखा गया है क्योंकि इनके लक्षण कुछ कुछ समान होते हैं। कुत्ते एवं लोमड़ियों को एक ही कुल कैनिडी में रखा गया है। क्यों? क्योंकि इनके लक्षण भी कुछ कुछ समान होते हैं। दाल प्रदान करने वाले पौधों के सभी वंश पेपिलिनियोसी के अंतर्गत कुल में धान प्रदान करने वाले ग्रेमिनी में कुल में उनको रखा गया है। इस तरह से उनके लक्षणों के आधार पर यदि वो मिलते जुलते हैं तो उनको एक ही कुल या इंग्लिश में फैमिली में रखा जाता है। अगला है गण, जिसको कहा जाता है ऑर्डर। कुछ समान लक्षण वाले कुल आपस में मिलकर गण का निर्माण करते हैं। उदाहरण के लिए कुल कैनिडी और फेलिडी, इनके लक्षण कुछ आपस में मिलते हैं, इसलिए इन दोनों को एक ही गण कॉर्निवोरा में रखा गया है क्योंकि ये दोनों ही मांस खाने वाले जीव वाला लक्षण प्रदर्शित करते हैं। अगला है क्लास या वर्ग। इसके अंतर्गत कुछ समान लक्षण वाले गणों को सम्मिलित किया गया है, अर्थात समान लक्षण वाले कई गणों से मिलकर यह वर्ग बनता है। उदाहरण के लिए गण प्राइमेट्स।
उदाहरण है मनुष्य, गोरिल्ला और बंदर। गण कार्निवोरा, इसके अंतर्गत सिंह, चीता, बाघ, कुत्ते और बिल्लियां इत्यादि। उपरोक्त दोनों गणों के अंतर्गत आने वाले जीव में स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, अतः इन गणों में कुछ अन्य गणों के समान ही स्तनधारी वर्ग में इनको सम्मिलित किया गया है। कभी-कभी वर्ग या उपवर्ग में भी इसको बांटा गया है। उदाहरण, स्तनी वर्ग को तीन उपवर्गों में बांटा गया है। पहला है प्रोटोथीरिया, दूसरा मेटाथीरिया और तीसरा यूथीरिया। जो अंडे देने वाले हैं उनको बोलते हैं प्रोटोथीरिया, अंडे देने वाले स्तनी। जो अल्प विकसित बच्चों को जन्म देते हैं जैसे कंगारू, वो मेटाथीरिया कहलाते हैं। और जो पूर्ण विकसित बच्चों को जन्म देते हैं जैसे मनुष्य, वो यूथीरिया कहलाते हैं। अगला संघ आता है जिसको इंग्लिश में फाइलम कहते हैं। समान लक्षण वाले कई वर्गों को से मिलकर एक संघ बनता है। उदाहरण के लिए संघ कॉर्डेटा, इसके अंतर्गत एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एविस, मैमेलिया सभी को रखा गया है। इन वर्गों में अपने कुछ विशिष्ट लक्षण प्रदर्शित होते हैं, इसलिए इन सबको एक ही संघ में रखा गया है। संघों को उपसंघों में बांटा गया है या सुपर फाइला में हम उनको बांट सकते हैं। जगत, जिसको बोलते हैं किंगडम, ये सर्वोच्च संवर्ग होता है, सबसे बड़ा संवर्ग होता है। इसके अंतर्गत कुछ लक्षणों में समानता प्रदर्शित होने पर कई संघ या प्रभावों को सम्मिलित किया जाता है। उदाहरण, समस्त जंतुओं को जंतु जगत में, समस्त पादपों को पादप जगत के अंतर्गत रखा गया है। अब इस तरह से मनुष्य का यदि हम वर्गीकरण देखें, क्लासिफिकेशन देखें, तो किंगडम आएगा एनिमेलिया, संघ आएगा कॉर्डेटा क्योंकि इसमें स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, उपसंघ है वर्टिब्रेटा, वर्ग है मैमीलिया, उपवर्ग है यूथीरिया, गण है प्राइमेट्स, कुल है होमोनिडी, वंश है होमो और जाति है सैपियंस। इस तरह से मनुष्य का वर्गीकरण इसमें प्रदर्शित किया गया है। क्वेश्चन है उसमें है हर्बेनियम। हर्बेनियम क्या होता है? हर्बेनियम पौधों का एक ऐसा संग्रह होता है जहां पर पादप प्रतिरूप को सुखाकर अच्छी तरह दबाने के पश्चात कागज की शीट में उनको आरोपित किया जाता है और वर्गीकरण के किसी मान्य पद्धति के अनुसार उनको व्यवस्थित करके रखा जा सकता है, जिससे उसका उपयोग भविष्य में अध्ययन हेतु किया जा सके। अब इसका ऑब्जेक्ट या उद्देश्य क्या होता है? पहला तो पादप प्रतिरूपों को संरक्षित रखना, दूसरा, पादप नमूनों की पौधों की पहचान करना। तीसरा, संबंधित समय अवधि में पाए जाने वाले पौधों की जानकारी को प्राप्त करना। इसके तीन मुख्य उद्देश्य होते हैं। इसके बाद हर्बेरियम तैयार करने के उपकरण कौन-कौन से होते हैं, तो इसके लिए पहले तो हमें वैस्कुलम, वैस्कुलम जो है वो एक टीन की बनी हुई पेटी होती है जिसे, जिसमें फील्ड के पौधों को संग्रहित करके प्रयोगशाला में लाया जाता है। दूसरा है हर्बेरियम प्रेस, तीसरा है प्यूरिन शियर और चौथा खुरपी, पांचवा फील्ड नोटबुक और छठा कैंची इत्यादि है। अब हम सबसे पहले देख रहे हैं कि आपका पादपों को कैसे संग्रहित किया जाता है या रखा जाता है। सर्वप्रथम जिन पौधों का हर्बेरियम तैयार करना होता है उनके भौगोलिक वितरण एवं क्षेत्र आदि की जानकारी प्राप्त कर लेना चाहिए। इसके पश्चात संबंधित फील्ड में आवश्यक उपकरणों सहित भ्रमण करके वांछित पौधों को संग्रहित किया जाता है। फिर उनके प्रतिरूपों को संग्रहित किया जाता है। पौधों को संग्रहित करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उसमें हम शाखा के साथ फूल या पुष्प को लें। इन पादपों के प्रतिरूप को काटकर या उठ-, उखाड़कर वेस्कुलम में रखकर प्रयोगशाला में लाना चाहिए। पादप प्रतिरूपों को संग्रहित करते समय पौधों के संबंधित सारी जानकारी जैसे प्राप्ति स्थान, पौधे की प्रकृति, उसका स्थानीय नाम तुरंत नोटबुक में नोट कर लेना चाहिए। दूसरा है आपका पादपों प्रतिरूपों को प्रेस करना। संग्रहित पादप प्रतिरूपों को प्रयोगशाला में लाने के बाद सोख्ता कागज या न्यूज़पेपर के बीच रख के प्रेस करना चाहिए। प्रेस करते वक्त इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि पादप रूप अच्छे, जो प्रतिरूप है वो अच्छी तरह फैल जाएं, पुष्पीय भाग अच्छी तरह से फैल जाएं, पत्तियां सही ढंग से फैल जाएं, नहीं तो वो टूट सकती हैं। तीसरा है आपका पादप प्रतिरूपों को सुखाना। बोल्टिंग पेपर पर पादप प्रतिरूपों को अच्छी तरह प्रेस करने के साथ-साथ उन्हें भली-भांति सुखा लेना भी ज़रूरी है, अन्यथा वह खराब हो जाएंगे। अच्छी तरह प्रेस प्रतिरूपों को हर्बेरियम प्रेस से दबाकर 24 घंटे के लिए रख दिया जाता है। प्रतिदिन प्रतिरूप में नए बोल्टिंग पेपर में स्थानांतरित कर दिया जाता है। हर्बेरियम प्रेस को धूप में रखने से यह पादप प्रतिरूप जल्दी-जल्दी सूख जाते हैं।
चौथा है आपका हर्मेनियम शीट का आरोपण। अच्छी तरह से प्रेस किए या सूखे हुए प्रतिरूपों को को 29 इंटू फोर्टी वन सेंटीमीटर के आकार वाली एक हर्बेनियम शीट के ऊपर गोंद या फेविकॉल जैसे पदार्थ की सहायता से चिपका देना चाहिए। सभी पादप 0.1 परसेंट मर्क्यूरिक क्लोराइड विलयन का इस पर स्प्रे कर देते हैं ताकि इन पर कीट या फफूंद ना लगे और ये सुरक्षित रह सके। फिर आता है प्रतिरूपों का नामांकन। ये प्रतिरूपों का नामांकन जो है उसके लिए दाहिनी कोने पर 4.5 से लेकर 7.5 सेंटीमीटर का लेबल चिपकाना चाहिए। लेबल में जानकारी निम्नानुसार होना चाहिए। संग्रहण दिनांक, पौधे का स्थानीय नाम, पौधे का वानस्पतिक नाम, पौधे के फैमिली का नाम, संग्रहण का स्थल, संग्रहणकर्ता का नाम, संग्रहण तिथि और पहचानकर्ता का नाम। ये सारे लेबल उसके अंदर अंकित होना चाहिए। अगला आता है इसमें हर्मेनियम शीटों का संग्रहण। हर्मेनियम शीट का नामांकन करने के पश्चात इन्हें स्टील या लकड़ी की अलमारियों में संरक्षित रख सकते हैं। इसका संग्रहण प्रचलित एवं मान्य वर्गीकरण पद्धति के अनुसार किया जाता है। इन शीटों में इंडेक्स कार्ड बना लेना चाहिए उन जिसमें कि उनके वंश वर्णमाला के अनुसार जमा कर रखे जा सके। हर्मेनियम संग्रहण के दौरान हर्मेनियम शीट को कीटक, दीमक, फफूंदों से बचाने के लिए समय-समय पर कीटनाशी या रसायनों का प्रयोग किया जा सकता है। इस तरह हर्मेनियम को बनाया जाता है या संग्रहित किया जाता है। वनस्पति उद्यान। वनस्पति उद्यान मानव द्वारा स्थापित ऐसे प्राकृतिक स्थल होते हैं जहाँ पर पौधों को जीवित अवस्था में रखा जाता है तथा विभिन्न प्रजाति के पौधों का आपस में संबंध को प्रदर्शित किया जाता है। वनस्पति उद्यान जीवित पौधों का एक खुला संग्रह होता है जिसमें विभिन्न प्रकार के पौधों की मूलभूत जानकारियाँ होती हैं। वनस्पति उद्यान का पौधे संग्रहालय में होने के साथ-साथ विद्यार्थियों एवं शोधार्थियों के लिए खुली प्रयोगशाला की भांति कार्य करते हैं। एक वनस्पति उद्यान के संदर्भ में हर्बेरियम तथा लाइब्रेरी भी होती है। वर्गीकी के साथ-साथ पौधों के अध्ययन हेतु उनके निर्जीव प्रतिरूपों के अध्ययन से ही पौधे के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त नहीं होती है, जिसके कारण उसके जीवित प्रतिरूपों को विशिष्ट स्थानों पर विकसित करने की आवश्यकता महसूस की गई है। बाद में इन विशिष्ट स्थानों को ही वनस्पति उद्यान कहा जाने लगा है।
प्राणी उद्यान। प्राणी उद्यान को अजायब घर भी कहा जाता है, जहाँ जंतुओं को मानव द्वारा निर्मित घेरे में बंद रखा जाता है और जन समुदाय को देखने की सुविधा होती है। यहाँ पर प्राणी प्रजनन भी कर सकते हैं। प्राणी उद्यानों में जंतुओं को पिंजरे अथवा बड़े घेरे युक्त बाड़ों के बीच रखा जाता है और मानव प्रबंधक इसकी देखभाल करते हैं। इसके निम्नलिखित उद्देश्य हैं। पहला, जंतुओं की जैव विविधता का संरक्षण करना। दूसरा, जंतु प्रजातियों को संरक्षित करके उनकी संख्या को बढ़ाना। तीसरा, मानव मनोरंजन हेतु। चौथा, मनुष्य में प्राणियों के प्रति जागरूकता को लाना। इस तरह से ये आपके प्रथम अध्याय का पूरा समापन हुआ। अब मैं आपको गृह कार्य दे रही हूँ। गृह कार्य में चार प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को लिखना है। ये प्रश्न इस प्रकार हैं। पहला प्रश्न, हर्बेरियम तैयार करने की विधि लिखें। दूसरा प्रश्न, वर्गीकरण का महत्व लिखिए। तीसरा प्रश्न, प्राणी उद्यान से आप क्या समझते हैं? चौथा प्रश्न, द्विनामकरण पद्धति क्या है?